हरे कृष्णा। तो आज का विषय है इन्द्रियों को वश में कैसे करें। इन्द्रियों को वश में करना इतना आसान नहीं है, किंतु असंभव भी नहीं है। हम हमारे शास्त्रों के माध्यम से और कुछ प्रयासों द्वारा अपनी इन्द्रियों को वश में कर सकते हैं। आइए किसान के उदाहरण से जानते हैं हम कि किस प्रकार से किसान अपनी फसलों को एक नया रूप देता है, कुछ सोचबूझ से और कुछ समझदारी से। किसान जब भी खेती करने जाता है, उसके पहले वह खेत में हल चलाता है और हल चलाकर जितने भी खरपतवार होते हैं उन सभी खरपतवारों को उखाड़ फेंकता है बाहर। उसके बाद वह बीजारोपण करता है। बीजारोपण करके वह खाद एवं सिंचाइयों से अपने उस बीज को पुष्टि प्रदान करता है और उस पुष्टि प्रदान करके उस बीज से फल मिलता है। वैसे ही हम हमारे जीवन में से देखना चाहिए कि हमारी कौन-कौन सी बुरी आदतें हैं। उन बुरी आदतों को हमें धीमे-धीमे करके सनई-सनई अपने आप से दूर करना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि आप एक ही दिन में सारी आदतों को दूर कर दें, लेकिन आपको एक-एक करके अपनी बुरी आदतों को सुधारना होगा। भगवान भगवत गीता के दूसरे अध्याय के साठवें श्लोक में कहते हैं, यतत ही अपि कौन्तेय पुरुषस्य विपाश्चितः इंद्रियाणि प्रमाथिनी हरन्ति प्रशभम मनः। अर्थात जो विवेकी पुरुष भी होते हैं वह अपने मन पर नियंत्रण करने का पूरा प्रयास करते हैं, किंतु इंद्रियों का वेग इतना अधिक होता है कि वह इंद्रियां बलपूर्वक उनके मन को विषय भोग में लेकर चली जाती हैं। यही उदाहरण देखते हैं हम कि ज्ञानी, दार्शनिक और आध्यात्मिक लोग भी प्रयास करते हैं, किंतु कभी-कभी अपने मार्ग से वो च्युत हो जाते हैं। जिस प्रकार से विश्वामित्र उन्हें साठ हजार वर्षों तक तपस्या करी, उसके बाद भी मेनका के उकसावे पर वो विषय आसक्ति में लिप्त हो चुके थे। तो इसका प्रभुपाद जी बताते हैं, प्रभुपाद जी कहते हैं यदि कोई व्यक्ति कृष्ण भावना भावित नहीं है तो वह कभी भी पूर्ण रूप से अपनी इंद्रियों को वश में नहीं कर पाएगा। इसका एक एग्जाम्पल या उदाहरण हम लोग देख सकते हैं श्रीमद् भागवतम से अम्बरीश महाराज की लीला से। अम्बरीश महाराज ने दुर्वासा ऋषि जैसे मुनि के प्रकोप को भी झेल गए थे। वो कैसे? उन्होंने अपने मन को भगवान के श्री चरण कमलों में लगाया, अपने हाथ को भगवान के मंदिर के मार्जन में लगाया, अपने पैरों को भगवान के धाम दर्शन एवं भगवान के मंदिर तक जाने में लगाया, अपनी नेत्रों को भगवान के दर्शन में लगाया, अपने कान को भगवान के गुण रूप लीला आदि को सुनने में लगाया। इस प्रकार से उन्होंने अपनी बाह्यिक शारीरिक इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगा दी। और भगवान की सेवा में जैसे ही हमारी इंद्रियों को लगाते हैं तो धीमे धीमे करके हमारी इंद्रियां शुद्ध होती हैं और हम हमारी इंद्रियों पर काबू कर लेते हैं। इसका एग्जाम्पल हम देख सकते हैं हमारे जितने भी सेंटर्स हैं इस्कॉन में, तो कई बार हम देखते हैं कि जो भक्त लोग हैं उनकी भक्ति में आने के पहले बहुत बुरी आदतें होती हैं। कई लोग व्यभिचारी होते हैं, कई मांसाहारी होते हैं, कई जुआरी होते हैं, लेकिन जैसे जैसे भक्ति में आते हैं, भक्तों का संग करते हैं, वैसे धीमे धीमे उनकी ये आदतें छूट जाती हैं। वो कोई नशा तो छोड़िए, वो चाय और कॉफ़ी से ही परहेज करने लगते हैं। क्यों? क्योंकि वही पांच चीज़ जो हमने देखी, अपनी बाह्यिक इंद्रियों को सेवा में लगाना। जब वो मंदिर आते हैं तो उनके पैर चल करके आते हैं तो उनका पैर सेवा में लगता है। जब वो भगवान का दर्शन करते हैं तो उनकी नेत्र सेवा में लगते हैं। जब वो कान से सुनते हैं भगवान के विषय में, उनके कान सेवा में लगते हैं। जब वो प्रसाद आस्वादन करते हैं तब उनके जिह्वा भगवान की सेवा में लगती है। इस प्रकार से धीमे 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 जैसे जैसे उनके इंद्रियां भगवान की सेवा में लगने लगती है, वैसे वैसे उनका जीवन शुद्ध होने लगता है और इंद्रियों पर उनके कंट्रोल होने लगता है। यदि आप भी इस प्रक्रिया को अपनाएंगे तो अवश्य ही आप भी एक दिन अपनी इंद्रियों को तथा मन को अपने वश में कर पाएंगे। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.